Hello students, welcome on my channel New Era Maths Classes. आज के लेक्चर में हम कैलकुलस की एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे टू पॉइंट टू। इसके कुछ मैंने फॉर्मूलाज करवाए थे लास्ट लेक्चर में nth derivative के, उसी बेस्ड हम क्वेश्चन करने वाले हैं। क्वेश्चन फर्स्ट दे रखा है आपके पास y equal to one upon two x plus three, इसका आपको nth derivative find out करना है। कैसे करेंगे इसको, हम लिखेंगे two x plus three raise to power minus one, ठीक है। डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर में चेंज करेंगे तो पावर माइनस वन आ जाएगी। Then first derivative y one is a first derivative, minus one power two x plus three raise to power minus two, and जब बेस का करेंगे then to आ जाएगा। वाई टू निकालिए, y one minus one into minus two power into two x plus three is a minus three and two square, एक टू यहाँ से आएगा और एक टू हमारे पास ऑलरेडी है, ठीक है। As it is y three is minus one minus two minus three power इधर, then two x plus three two raise to power three. Up to so on nth derivative निकालते हैं, y n is equal to, देखिए थर्ड डेरिवेटिव अगर हमने किया तो one two three minus one three time आ रहा है, तो यहाँ पे आप लिख सकते हो थर्ड डेरिवेटिव में minus one cube one two and three, minus one की तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे and one into two into three, तीन नंबर की मल्टीप्लाई हो गया, एंड यहाँ पे पावर जो हो जाएगी माइनस फोर। यहाँ पे अगर हम माइनस थ्री डेरिवेटिव कर रहे हैं then इसकी power minus four, two x plus three raise to power minus four, four को हम लिख देंगे थ्री प्लस वन, माइनस बाहर रखेंगे, फोर को मैंने ब्रेक किया थ्री प्लस वन में, ठीक है, into two raise to power three. तो इसी से हम सिमेट्री बना लेंगे। nth derivative जब निकाल रहे हैं तो माइनस वन की power n, because third derivative किया तो माइनस वन की पावर थ्री आ रही है, nth करेंगे तो minus one raise to power n आ जाएगा। तो जब हमने थर्ड डेरिवेटिव किया one into two into three, यानी कि इसको आप क्या लिख सकते हो, three factorial. Okay, second derivative किया तो minus one square two time minus one and one into two, और इसको हम लिख सकते हैं two factorial, one into two को हम टू फैक्टोरियल लिख देंगे, ठीक है। तो सेकंड डेरिवेटिव क्या तो टू फैक्टोरियल, थर्ड कर रहे हैं थ्री फैक्टोरियल, और nth करेंगे then N factorial आ जाएगा। यानी कि आप यहाँ पे ये भी लिख सकते हैं one into two into three up to so on multiply n numbers की, because third derivative किया तो one into two into three आ रहा है, सेकंड कर रहे हैं तो वन इंटू टू आ रहा है, nth करेंगे तो one two up to so on n, n numbers की मल्टीप्लाई आ जाएगी। Next is two x plus three, third derivative पे माइनस फोर पावर, nth पे क्या आ जाएगा एन प्लस वन, यानी एन से एक ज़्यादा, थ्री से एक, थ्री में एक ऐड करेंगे फोर आ रहा है, ऐसे ही एन में एक ऐड करेंगे एन प्लस वन आ जाएगा, ठीक है। एक नंबर रहता है two raise to power, Third derivative में थ्री पावर आ रही है, एन सॉरी nth derivative में एन पावर आ जाएगी। Okay, then minus one raise to power n, one into two into three up to so on n, इसको हम लिखेंगे एन फैक्टोरियल एंड इसको जो आप डिनोमिनेटर में कन्वर्ट कर लीजिए, यानी पावर पॉजिटिव करेंगे तो two x plus three raise to power n plus one into two raise to power n. This is nth derivative of y equal to one upon two x plus three. ठीक है, इसी तरह से सेकंड देखिए, फर्स्ट का सेकंड पार्ट, इसको आप लिखोगे x plus a raise to power half. First derivative करेंगे, हाफ पावर आगे आ जाएगी, x plus a raise to power minus half. Second derivative half into minus half power x plus a raise to power minus three by two. Third derivative करते हैं one by two minus one, इनको आपको सॉल्व नहीं करना, मल्टीप्लाई नहीं करना, इनको एज it is रखना है। एंड इसके बाद जो है minus three by two power आएगी and x plus a raise to power, इसमें से एक और माइनस करेंगे तो minus five by two. Fourth derivative करते हैं, one by two minus one by two minus three by two into minus five by two and x plus a raise to power minus seven by two. ठीक है, इस तरह से आपको एन एस फाइंड आउट करना है। ये रफ कर देती हूँ मैं यहाँ से। अगर हम nth derivative निकालते हैं then देखिए यहाँ पे one into one is a one, minus कितने टाइम आया है फोर्थ डेरिवेटिव में, minus one two three, three time means इसको मैं लिख सकती हूँ माइनस वन की power cube, one two three, three time minus आया है तो माइनस वन की पावर क्यूब करेंगे मीन्स तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे। Then जो डिनोमिनेटर में आपके पास two one two three four, चार टाइम फोर सॉरी टू की मल्टीप्लाई कर रखी है, मीन्स इसको मैंने लिख दिया two raise to power four. ठीक है, जब हम थर्ड डेरिवेटिव कर रहे हैं then one two three, two raise to power three आ रहा है। फोर्थ डेरिवेटिव कर रहे हैं तो चार टाइम मल्टीप्लाई है तो two raise to power four हो जाएगा। एंड यहाँ पे नंबर्स क्या आ जाएंगे, one into three into five, one into one is a one, three and five. ठीक है, and x plus a raise to power minus seven by two को आपको कैसे लिखना है, फोर्थ डेरिवेटिव कर रहे हो, फोर प्लस यहाँ पे हम ऐसा क्या करें कि फोर प्लस एनी नंबर कि हमारे पास सेवन बाई टू आ जाए, तो सेवन बाई टू में से आप फोर माइनस कर लीजिए, then ये आ जाएगा माइनस हाफ। ठीक है, चार दूनी आठ माइनस हाफ। तो यहाँ से मैं क्या करती हूँ, minus four minus plus one by two, ठीक है। देखिए यहाँ पे minus four plus one by two, then यहाँ पे क्या बना, इसको अगर मैं सॉल्व करती हूँ चार दूनी आठ plus one minus seven by two आ जाएगा। तो जो माइनस सेवन बाई टू है उसको मैंने लिख दिया माइनस फोर प्लस हाफ। अब मैंने माइनस फोर ही क्यों लिया, because यहाँ पे सिमेट्री बन जाएगी। जैसे यहाँ पे था थर्ड डेरिवेटिव में x की पावर x plus ए की power minus five by two है, तो इसको आप लिख सकते हो x plus a raise to power minus three by two, sorry three by two नहीं three, minus three plus half, समझ गए। Minus five by two means ढाई एंड माइनस थ्री में से अगर मैं हाफ ऐड करूँगी मीन्स माइनस ही होएगा, तो माइनस का फाइव बाई टू रह जाएगा, ठीक है। तो ये इसलिए कर रहे हैं कि थर्ड डेरिवेटिव कर रहे हैं तो थ्री आ रहा है, फोर्थ डेरिवेटिव कर रहे हैं तो फोर प्लस हाफ आ रहा है, हाफ हाफ तो सब में ऐड हो जाएगा। सेकंड डेरिवेटिव में आप क्या कर क्या लिख सकते हो, x plus a raise to power minus two plus half. तो हाफ तो देखेंगे तो x plus ए में हाफ तो सब में ऐड हो रहा है, ओके। तो जब हम nth बनाएंगे तो यहाँ से इजी स्टेप हो जाएगा उठाना। अब यहाँ पे देखते हैं जब हम nth कर रहे हैं तो minus one raise to power, देखिए फोर्थ डेरिवेटिव कर रहे हो तो माइनस वन की पावर क्यूब आ रहा है, थर्ड डेरिवेटिव कर रहे हो तो माइनस वन की पावर टू आ रहा है, यानी टू टाइम माइनस आ रहा है। सेकंड डेरिवेटिव कर रहे हो तो वन टाइम आ रहा है, that means nth कर रहे हो तो एक कम जाएगा, माइनस वन की पावर एन माइनस वन, ठीक है। Divide by two raise to power, fourth derivative में फोर आ रहा है तो nth में क्या आ जाएगा, n power one into three into five. Now ये फैक्टर हम कैसे लेंगे, फोर्थ डेरिवेटिव किया तो थ्री फैक्टर्स की मल्टीप्लाई, थ्री नंबर्स के मल्टीप्लाई, ओके। थ्री अगर मैं थर्ड डेरिवेटिव कर रही हूँ तो टू नंबर की मल्टीप्लाई, क्या क्या आ रहा है, one into three, one into three, ठीक है। तो यहाँ से जब हम nth derivative करेंगे तो एक कम नंबर आ रहा है, फोर्थ डेरिवेटिव में तीन नंबर की मल्टीप्लाई, थ्री में टू नंबर की मल्टीप्लाई, तो यहाँ पे nth करेंगे तो एन माइनस वन फैक्टर्स यानी एन माइनस वन नंबर्स की मल्टीप्लाई करेंगे, then हमारे पास ये स्टेप nth में कन्वर्ट आएगा, ठीक है। तो सिमेट्री हमारे हमें क्या यहाँ से क्या दिखा रही है कि फोर्थ डेरिवेटिव कर रहे हैं तो थ्री नंबर की मल्टीप्लाई, nth करेंगे तो एन माइनस वन नंबर्स की मल्टीप्लाई हो जाएगा, okay. And multiply x plus a raise to power minus four, यहाँ पे देखिए आप इसको लिख सकते हो, माइनस कॉमन ले लीजिए, माइनस फोर माइनस हाफ, ठीक है, माइनस कॉमन ले लेते हैं तो ये आ जाएगा four minus half, minus of n minus half nth derivative, clear, ठीक है। ये यहाँ पे दिखाई नहीं देगा तो मैं इधर नीचे लिख देती हूँ x plus a raise to power minus common लेंगे हम यहाँ से, सिमेट्री बनाएंगे तो n minus half रह जाएगा, ठीक है। अब हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। Y n equal to minus one raise to power n minus one divide by two raise to power n, one into three into five up to so on n minus one factor. तो कितने फैक्टर बनेंगे यहाँ से, आप nth factor निकाल लीजिए, मीन्स आपको चाहिए a n minus one. Nth factor की फॉर्मूला क्या होता है, a n equal to a plus n minus one into d, ठीक है। A is a first term. अब यहाँ पे देखेंगे तो ए पी बन रही है हमारी, okay. Then a is a first term, d is a common difference. A हमारा यहाँ पे, ये हम nth term की बात कर रहे हैं, हमें n minus one factor है यहाँ पे, तो आप यहाँ से निकालेंगे a n minus one means a plus n minus two into d. A is a three sorry one plus d three minus one is a two, ठीक है। वन इंटू थ्री दे रखा है ना, तो थ्री माइनस वन करेंगे तो टू आ जाएगा यहाँ से, तो ये आ जाएगा into two, one plus two n minus four then two n minus three, ये आ जाएगा one into three into five up to so on two n minus three. Last term हमने निकाल दी यहाँ से एन माइनस वन टर्म, ठीक है। हमें ये पता था कि इस जो ये जो सीरीज हमें गिव, जो गिवन है sequence one into three into five up to so on n minus one factor, ये हमारी ए पी बना रही है और ए पी से हम एन माइनस वन टर्म यहाँ से फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। And multiply by x plus a raise to power minus n minus half. इसका आप एल सी एम भी ले सकते हैं, minus one raise to power n minus one divide by two n, one into three into five up to so on two n minus three divide by power positive बना दीजिए, x plus a raise to power minus two n minus one divide by two, ठीक है। तो ये आंसर आ जाएगा आपका। This is the nth derivative of y equal to under root of x plus a. First question third part, y equal to one upon four minus three x cube and fourth दे रखा है y equal to one upon three minus two x cube. तो दोनों क्वेश्चन सेम है, यहाँ से मैं एक क्वेश्चन करवा रही हूँ आपको। थर्ड पार्ट देखिए, y equal to one upon four x minus three x है, इसको हम पावर को जो है ऊपर ले आते हैं, माइनस थ्री हो जाएगा, ठीक है, न्यूमरेटर में चेंज कर लेते हैं। Then y one first derivative minus three power into four minus three x raise to power minus four, and जब आप बेस का करते हैं derivative then minus three, four का derivative zero and minus three x is minus three. Next y two कीजिए, Minus three into minus four power four minus three x raise to power minus five and minus three square. फिर से डेरिवेटिव करेंगे हम बेस का, तो माइनस थ्री एक बार फिर आएगा, स्क्वायर हो जाएगा। Y cube sorry y three third derivative minus three minus four minus five four minus three x raise to power minus six minus three raise to power cube. ठीक है, तो इस तरह से हम जब हम फैक्टर्स लेते चलते जाएंगे then यहाँ पे हमारे पास क्या बनेगा, nth derivative y n. Y n हम कैसे देखेंगे, minus one raise to power, third derivative में थ्री माइनस आ रहे हैं, that means minus one raise to power n. यहाँ पे three into four into five, then यहाँ पे क्या आ जाएगा, थ्री फैक्टर्स की मल्टीप्लाई है, थ्री से स्टार्ट कर रहे हैं हम, ठीक है, तो three into four into five, three factors की मल्टीप्लाई लेके चल रहे हैं, then three into four into five up to so on. ये हमारे नंबर कहाँ तक जाएंगे, अब जब हमने थर्ड डेरिवेटिव किया तो three into four consecutive number की मल्टीप्लाई बट थ्री से दो नंबर ज़्यादा तक, मीन्स फाइव तक जा रही है, three into four into five. Then यहाँ पे करेंगे तो हम क्या कहाँ से n up to so on n plus two तक जाएगी multiply, three into four into five up to so on n plus two. समझ गए, क्योंकि यहाँ पे थ्री थर्ड डेरिवेटिव कर रहे हैं तो three into four into five आ रहा है। जब आप सेकंड डेरिवेटिव कर रहे हैं then two factor three into four, two factor आ रहे हैं, ठीक है, थर्ड कर रहे हैं थ्री फैक्टर आ रहे हैं। Then यहाँ पे अगर हम करते हैं तो three into four into five up to so on n plus two. And इसको आप क्या लिखेंगे, four minus three x raise to power, third derivative है तो इसको मैंने लिख दिया three plus three, this is three. And जैसे हमारे पास सेकंड डेरिवेटिव था तो इसको मैं लिख दूंगी four minus three x raise to power minus three two plus three. Then ये जो थ्री है लास्ट वाला, ये सबके साथ थ्री थ्री ऐड होगा। जैसे आप फर्स्ट डेरिवेटिव कर रहे हैं, इसको मैं लिखूंगी four minus three x raise to power minus one plus three, तो थ्री सब में ऐड हो रहा है, three three and three. Change कहाँ हो रहा है, पहले वाले डेरिवेटिव में वन, सेकंड में टू, थर्ड में थ्री, एनथ करेंगे तो ये आ जाएगा four minus three x raise to power minus n plus three. समझ गए, क्योंकि ये थ्री तो सब में ऐड हो रहा है, three three and three, change one two three up to so on, यहाँ पे एन आ जाएगा। ठीक है, माइनस हमारा कॉमन है and minus one raise to power यहाँ पे कितना आएगा, minus three raise to power n, because third derivative में थ्री पावर आ रही है, सेकेंड डेरिवेटिव में सेकेंड पावर आ रही है, तो एन डेरिवेटिव करेंगे तो minus one raise to minus three raise to power n आ जाएगा। ओके, अब इसको हम सॉल्व कर लेते हैं।
ये जो नंबर है आपके पास, इसको मैं one into two, one into two यानी कि टू इंटू थ्री आ जाएगा, एंड वन इंटू टू इसी से मैंने डिवाइड कर दिया और इसी से मल्टीप्लाई कर लिया, ठीक है। One into two is a two, यानी टू से मैंने मल्टीप्लाई और डिवाइड कर लिया, और टू को मैं लिख सकती हूँ वन इंटू टू। अब यहाँ पे देखेंगे तो वन से लेकर एन प्लस टू तक कंजक्टिव नंबर्स की मल्टीप्लिकेशन है, that means this is the n plus two factorial. Then minus one raise to power n, n plus two factorial, four minus three x, इसको आप पॉजिटिव पावर बना लीजिए, ये आ जाएगा वन इंटू टू को मैंने लिखा two factorial, four minus three x raise to power minus sorry plus हो जाएगा n plus three and minus three raise to power n को हम क्या लिखेंगे, minus one raise to power n into three raise to power n, ठीक है। अब minus one raise to power n and three raise to power n two time आ गया हमारे पास, this base same है, पावर ऐड हो जाएंगी, यानी कि इसको आप लिखोगे minus one raise to power two n n plus two factorial into three raise to power n divide by two factorial into four minus three x raise to power n plus three, ठीक है। Minus one raise to power two n क्या वैल्यू आएगी, minus one raise to power two n, minus one raise to power, इसको मैंने लिखा minus one raise to power two and n को ले लिया बाहर, because power के पावर मल्टीप्लाई होके वापस टू एन बना देगी, तो minus one square is one, one raise to power n and one raise to power any positive number is one, तो ये नंबर हमारा बन जाएगा यहाँ से वन, then answer आ जाएगा n plus two factorial three raise to power n divide by two factorial four minus three x raise to power n plus three. Okay, this is your answer. Fourth part as it is ऐसे ही करना है आपको, जैसे अभी मैंने करवाया, तो ये आप खुद ट्राई कर लेना। फिफ्थ देखिए, y is equal to b x plus a square, यहाँ से भी आपको डेरिवेटिव करना है। बी एक्स प्लस ए, इसको मैं लिख देती हूँ b x plus a raise to power minus two, then y one निकालिए, यानी कि first derivative minus two into b x plus a raise to power minus three into base का डेरिवेटिव करेंगे बी आ जाएगा। Y two is minus two minus three b x plus a raise to power minus four and b square, ठीक है। यहाँ से बी फिर से बेस का डेरिवेटिव करेंगे, एक एज it is था हमारे पास पहले से ही, एक और हमारे पास डेरिवेटिव से आ जाता है। Y three third derivative minus two into minus three into minus four, power आगे लेके आएंगे, b x plus a raise to power minus five into b cube.
ठीक है। Up to so on y n, nth derivative निकालते हैं। यहाँ पे देखिए तीन नंबर मल्टीप्लाई में है, यानी कि minus one raise to power cube और यहाँ पे हो जाएगा एन। थर्ड डेरिवेटिव में क्यूब पावर है तो एन एथ में एन हो जाएगी। Then two into three into four, ये नंबर मल्टीप्लाई में है, माइनस हमने यहाँ एडजस्ट कर लिया। इसको मैं वन इंटू लिख सकती हूँ, वन को किसी नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे वही रहेगा। One into two into three into four क्या होता है, this is a four factorial. जब मैंने थर्ड डेरिवेटिव किया तो फोर फैक्टोरियल आ रहा है, एन एथ करूँगी तो यहाँ से आ जाएगा n plus one th factorial, ठीक है। And b x plus a raise to power minus third derivative में फाइव आ रहा है, यानी थ्री से एक ज़्यादा, माइनस फाइव को मैं क्या लिखूंगी यहाँ पे, माइनस थ्री प्लस टू, ठीक है। सेकेंड डेरिवेटिव में हम माइनस फोर पावर को क्या लिखेंगे, माइनस टू प्लस टू, यानी टू सब में ऐड हो रहा है तो यहाँ पे आ जाएगा n plus two and b raise to power n. Third derivative में क्यूब आ रहा है, सेकेंड डेरिवेटिव में स्क्वायर आ रहा है, तो एन एथ में एन आ जाएगा। Minus one raise to power n, n plus one factorial into b raise to power n divide by b x plus a raise to power n plus two. This is your answer, nth derivative of y. Sixth question is y equal to four raise to power x हमें दे रखा है, हमें इसका nth derivative find out करना है, ठीक है। सबसे पहले आप y one निकालिए, four raise to power x into log of four, this is the exponential function, ठीक है। And y two is four raise to power x as it is, log of four, एक log of four हमारे पास ऑलरेडी था, यहाँ पे हो जाएगा square. Y cube is four raise to power x log of four raise to power cube up to so on, y n करेंगे four raise to power x as it is, log of four raise to power n आ जाएगा। This is nth derivative. Seventh question is y is equal to e raise to power three x plus e raise to power minus three x. First derivative करते हैं, e raise to power three x into three plus e raise to power minus three x into minus three. Second derivative कीजिए, e raise to power three x into three square plus e raise to power minus three x into minus three square. Y third derivative e raise to power three x into e cube plus e raise to power minus three x into minus three cube up to so on. जैसे आप एन डेरिवेटिव करते हैं, e raise to power three x as it is, सबके साथ एज it is आ रहा है, चेंज हो रहा है, three raise to power one two three, यहाँ पे आ जाएगा three raise to power n plus e raise to power minus three x, सब में आ रहा है same, minus one raise to power यहाँ पे आ जाएगा n. Okay, इसको आप लिख सकते हो e raise to power three x into three raise to power n plus e raise to power minus three x into minus one raise to power n into three raise to power n. This is three raise to power n. Common भी ले सकते हो, यहाँ पे भी छोड़ सकते हो। Three raise to power x plus minus one raise to power n into minus one e raise to power minus three x. ठीक है, find the nth derivative of y equal to log of three x. First derivative कीजिए one by three x into three. Second derivative is one by three x. यहाँ पे देखिए इसको कैसे करना है आपको, वन बाय थ्री इसको हम लिखेंगे वन बाय एक्स, ठीक है, वन बाय एक्स को लिखेंगे हम एक्स की power minus one. Second derivative करते हैं तो minus one x raise to power minus two. Third derivative करेंगे minus one minus two x raise to power minus three. Fourth derivative करते हैं minus one minus two minus three x raise to power minus four. Up to so on nth करेंगे। देखिए फोर्थ डेरिवेटिव में थ्री टाइम माइनस आ रहा है तो माइनस एक टाइम कम हुआ, यानी minus one raise to power cube बनेगा, यहाँ पे बन जाएगा n minus one. One into two into three up to so on, ये sorry one into two into three ये आ रहा है, यानी कि थ्री फैक्टोरियल। यहाँ पे कितना आ जाएगा n minus one factorial. Okay, and x raise to power minus four है यहाँ पे, यहाँ पे फोर्थ डेरिवेटिव में माइनस फोर यानी सेम आ रही है तो एन हो जाएगा, यहाँ आ जाएगा minus one raise to power n minus one n minus one factorial divide by x raise to power n. Last is tenth जो आपके पास दे रखा है y equal to one upon under root one minus two x. इसको हम पावर को नेगेटिव बनाएंगे, फर्स्ट डेरिवेटिव निकालते हैं, माइनस हाफ पावर आगे आ जाएगी, one minus two x raise to power minus three by two, and जब बेस का डेरिवेटिव करते हैं माइनस टू। सेकेंड डेरिवेटिव कीजिए minus half minus three by two one minus two x raise to power minus five by two minus two square. ठीक है, थर्ड डेरिवेटिव करते हैं minus half minus three by two minus five by two into one minus two x raise to power minus seven by two minus two raise to power cube. ठीक है, अब यहाँ से देखिए सिमेट्री बनाते हैं हम। अपॉन में जो आपके पास two into two into two आ रहा है, इसको हम क्या लिखेंगे, two raise to power three. Minus one यहाँ पे थ्री टाइम आ रहा है, माइनस वन क्यूब लिख सकते हैं। Then one into three into five, तीन नंबर की multiply, one minus two x raise to power minus seven by two को जैसे हमने अभी लास्ट क्वेश्चन में बताया था जो अंडर रूट वाला था, वहाँ पे हमने क्या किया था, इसका थ्री प्लस, यानी कि हम थ्री में क्या ऐड करेंगे, हमारे पास सेवन बाई टू आ जाए, seven by two minus three कर लीजिए, this is the half, means यहाँ पे मैं करूँगी three minus of three plus half, समझ गए। तो थ्री प्लस इस सेवन बाई टू को इस तरह से ब्रेक करना है कि थर्ड डेरिवेटिव में कुछ ऐड करें। थर्ड डेरिवेटिव तो थ्री में कुछ ऐड करेंगे तो थ्री प्लस हाफ अगर हम करते हैं तो seven by seven by two आता है, माइनस को हम रखेंगे बाहर, ठीक है, and minus two raise to power cube, इसको हम एज it is रखते हैं। Then अगर हम nth derivative करते हैं सही, y n is equal to minus one raise to power three में माइनस वन की पावर थ्री आ रही है थर्ड डेरिवेटिव में, तो एन एथ में एन आ जाएगी। One into three into five up to so on n minus, अब यहाँ पे देखते हैं कितने फैक्टर आ रहे हैं, वन इंटू थ्री, अगर मैंने थ्री से मल्टीप्लाई किया one into three into five, अगर मैं सेकेंड डेरिवेटिव कर रही हूँ वन इंटू थ्री आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो सेकंड में टू सेकंड में टू फैक्टर, थर्ड में थ्री फैक्टर, और यहाँ पे आ जाएगा n factors. Then one minus two x raise to power minus n plus half, bracket से बाहर रखना है माइनस को। थर्ड डेरिवेटिव किया तो माइनस एन बाई टू को मैंने लिखा थ्री प्लस हाफ। जब हम सेकंड डेरिवेटिव करेंगे तो आप माइनस फाइव बाई टू को लिख सकते हो, minus five by two is equal to minus of two plus half, ठीक है। तो यहाँ से हमने इसको सॉल्व कर लिया एंड लास्ट में रहता है minus two raise to power three divide by two raise to power three, ठीक है। अब जो माइनस लास्ट में है minus two raise to power three, इसको आप लिख सकते हो minus one raise to power three into two raise to power three. देखिए कैसे करना है, minus one raise to power n, one into two into five, one into sorry three है, three into five up to so on, n factors हैं यहाँ पे। एन फैक्टर्स में से आप यहाँ से एन टर्म निकाल सकते हो। एन टर्म कैसे निकालते हैं, ए प्लस ए पी में है ये, a plus n minus one into d, a की वैल्यू रखिए one, n minus one, d is two, this is one plus two n minus two and two n minus one, this is the nth term. क्योंकि ये हमें फैक्टर्स गिवन है, यानी एन टर्म्स गिवन है, एन टर्म गिवन नहीं है। तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं एन टर्म क्या होगी। जैसे कि थर्ड डेरिवेटिव में लास्ट टर्म हमारे पास फाइव है, तो एन डेरिवेटिव में लास्ट टर्म क्या आएगी वो हम एन टर्म से निकालेंगे, ठीक है। तो ये आ जाएगी one into three into five up to so on two n minus one, ये हमने लास्ट टर्म निकाल ली। वन माइनस पावर को पॉजिटिव बना लीजिए, two raise to power three and one minus two x minus प्लस हो जाएगी, अपॉन में लेके आएंगे, एलसीएम ले लीजिए यहाँ से, two n plus one divide by two and minus one raise to power three अलग कर लिया और two raise to power three अलग, minus two raise to power three था ना, इसको आप अलग अलग कर सकते हो, तो two raise to power three cancel हो जाएगा यहाँ से और minus one raise to power, okay एक मिस्टेक है यहाँ पे देखिए, nth derivative यहाँ पे कर रहे हैं ना तो इसकी एन पावर आएगी, समझ गए, और यहाँ पे भी एन पावर, because इसमें मैंने चेंज नहीं किया। यहाँ पे देखेंगे टू स्क्वायर आ रहा है, थर्ड में टू क्यूब आ रहा है, तो एनथ में two raise to power n हो जाएगा। ओके, सेम टू सेम यहाँ पे हो जाएगा, minus two raise to power cube and second derivative में हमारे पास आ, ये रफ करके देख लेना इसको अच्छे से, सेकेंड डेरिवेटिव में माइनस टू स्क्वायर आ रहा है, थर्ड में माइनस टू क्यूब आ रहा है, तो nth में minus two raise to power n आ जाएगा। ठीक है, इसको ठीक कर लेना भाई, two raise to power n into two raise to power ये एन हो जाएगा यहाँ पे एंड यहाँ पे भी n, then two raise to power n से two raise to power n cancel हो जाएगा, minus one raise to power n यहाँ पे है और minus one raise to power n यहाँ पे है, यहाँ पे पावर ऐड हो जाएंगी यानी minus one raise to power two n हो जाएगा, और माइनस वन की पावर अगर इवन होती है तो वो वन होता है। ठीक है, तो this multiply this is a one, तो इसको हम रफ कर सकते हैं, then ये हमारा आंसर आ जाएगा, टू एन से टू एन कैंसिल हो गया, इसको भी रफ कर देते हैं, this is your answer, यानी this is the nth derivative of y equal to one upon root one minus two x. Y equal to three x plus five upon x plus two, आपको इसका nth derivative निकालना है, इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। Three x plus five, five को मैं लिख सकती हूँ सिक्स माइनस वन, ठीक है, divide by x plus two, इसको ब्रेक कर लेंगे, three x plus six divide by x plus two minus one upon x plus two कर सकते हैं। दो फैक्टर्स के अपॉन में अलग कर लिया और वन के अपॉन में अलग कर लिया। यहाँ से थ्री कॉमन निकाल लीजिए, three into x plus two divide by x plus two minus one upon x plus two, cancel out, this is three minus one upon x plus two, ये हमारी आ गई y की वैल्यू। ओके, अब आपको यहाँ पे nth derivative निकालना है तो आप यहाँ से डायरेक्ट निकाल सकते हैं। मैंने आपको इसके जो लास्ट लेक्चर में करवाया था, अगर y is equal to one upon a x plus b इस फॉर्म का दे रखा है। अब यहाँ पे देखिए अगर मैं डेरिवेटिव करती हूँ nth derivative with respect to x, तो थ्री is a constant, इसका डेरिवेटिव हो जाएगा जीरो माइनस, ठीक है, one upon x plus two का कैसे करेंगे, ये इसको आप करिए कंपेयर इससे, हमें दे रखा है one upon x plus two, हम इसका डेरिवेटिव कर रहे हैं और इसका हमें फॉर्मूला एज it is पता है क्योंकि हम डिराइव कर चुके हैं। Y n is equal to इसका nth derivative क्या था, minus one raise to power n into n factorial a raise to power n divide by a x plus b raise to power n plus one. ठीक है, ये इसका था nth derivative किसका, one upon a x plus b. अब हमारे पास जो स्टेटमेंट है वो ये है। अब इसको इससे कंपेयर कीजिए, x के मल्टीपल जो एडिशन की टर्म है वो हमारी फॉर्मूले में इफेक्ट नहीं करेगी because ये जो कंप्लीट टर्म है वही हमें लेनी है। इफेक्ट क्या कर रहा है, x का multiple, because a raise to power n आया हुआ है, तो यहाँ से x का मल्टीपल कितना है, वन इंटू एक्स, यानी a की वैल्यू कितनी हो जाएगी, वन। क्लियर। हम x का मल्टीपल चेक करेंगे, जैसे ही हम मैं one upon x plus two पे ये फॉर्मूला अप्लाई करती हूँ तो यहाँ पे मुझे x का मल्टीपल कंपेयर करना पड़ेगा, यानी वैल्यू a की निकालनी पड़ेगी ताकि मैं यहाँ पे पुट कर सकूँ। ठीक है, तो यहाँ से देखिए कंपेयर करते हैं, nth derivative क्या हो जाएगा, minus one raise to power n into n factorial, a is x का मल्टीपल यहाँ पे वन है, one raise to power n divide by जो भी पूरी स्टेटमेंट है, यहाँ पे ए एक्स प्लस बी है तो ए एक्स प्लस बी आ गया, एक्स प्लस टू है तो एक्स प्लस टू आ जाएगा, raise to power n plus one. ठीक है, one raise to power n कितना होता है, वन ही होता है। Y n is equal to minus one की पावर एन यहाँ पे है और एक माइनस यहाँ पे है, तो माइनस वन की power one into n, power add हो जाएगी, n plus one into n factorial divide by x plus two raise to power n plus one. तो आपको ये इस तरह से करना है कि डायरेक्ट हम फॉर्मूला यूज़ कर सकें। ठीक है, इसीलिए हमने इसको थोड़ा चेंज किया ताकि मैं इसको इस फॉर्म में ला सकूँ। Okay, next is y equal to log of x square minus a square. इसको भी आपको थोड़ा सिंप्लीफाई करना है। लॉग ऑफ आइडेंटिटी लगाइए, x minus a x plus a, and log of a into b क्या होता है, log of a plus log of b, means log of x minus a into log of x plus a. अब यहाँ पे भी हमें लॉगरिथम का हम पढ़ चुके हैं। अगर हमने डेरिवेटिव जो nth derivative first lecture में किया है तो वहाँ पे हमारे पास इससे जो लास्ट लेक्चर हमने किया था उसमें बताया था कि अगर log of a x plus b अगर ये दे रखा है तो आप इसका nth derivative निकालेंगे तो फॉर्मूला बनता है minus one raise to power n minus one n minus one factorial a raise to power n into a x plus b raise to power n. ठीक है, then यहाँ से देखिए कंपेयर करेंगे हम a x plus b, this is x minus a. Matter क्या करेगा, जो x का मल्टीपल है, एडिशन वाली टर्म यहाँ पे कोई मैटर नहीं करती, जो x का मल्टीपल है वो देखिए यहाँ पे x का मल्टीपल वन है तो यहाँ पे हम a की प्लेस पे वन पुट कर देंगे and a x plus b के प्लेस पे आ जाएगा x minus ए। ठीक है, तो इस तरह से फॉर्मूला अप्लाई करना आना चाहिए आपको।
Apply करते हैं यहाँ पे y की वैल्यू आ गई है, हम nth derivative निकालते हैं। Y n is minus one raise to power n minus one, ठीक है, into n minus one factorial. X का मल्टीपल यहाँ पे वन है तो यहाँ पे हो जाएगा one raise to power n into one raise to power n divide by x minus a raise to power n plus, इससे भी अप्लाई अप्लाई कर सकते हो, minus one raise to power n minus one n minus one factorial one raise to power n divide by x plus a raise to power n. जो कॉमन आ रहा है कॉमन निकाल लीजिए, minus one raise to power n minus one n minus one factorial common out आ जाएगा, and x minus a raise to power n plus one upon x plus a raise to power n. This is your answer. Y equal to log of one minus two x upon two plus three x. यहाँ पे भी आपको as it is formula apply करना है, थोड़ा सिंप्लीफाई करना पड़ेगा इसको। Y equal to log of one minus two x divide by two plus three x raise to power half, under root को हम हाफ पावर में कन्वर्ट कर लेते हैं। एंड लॉगरिथम की प्रॉपर्टी क्या होती है, हाफ पावर आगे आ जाएगी, log of one minus two x divide by two plus three x. इसको हम लिखेंगे one by two log of one minus two x minus log of two plus three x, because log m by n log m minus n होता है। अब यहाँ पे आप nth derivative अप्लाई कर सकते हैं डायरेक्ट वाई एन। अब हमने जो पढ़ा था formula y is equal to log of a x plus b का, ये आपको याद होना चाहिए direct. Minus one raise to power n minus one n minus one factorial a raise to power n divide by a x plus b raise to power n, ठीक है। तो ये फॉर्मूला आपको याद होना चाहिए डायरेक्ट ही। नाउ यहाँ से कंपेयर कीजिए, अब हमें ये फॉर्मूला अप्लाई करना है। हमारे पास है one minus two x and यहाँ पे है ए एक्स प्लस बी, इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो बी प्लस ए एक्स, ठीक है। तो यहाँ से अगर मैं कंपेयर करती हूँ तो x का मल्टीपल x का मल्टीपल यहाँ पे कितना है माइनस टू, ए की वैल्यू आ जाएगी माइनस टू इसके लिए, एंड यहाँ पे ए की वैल्यू क्या बनेगी, x का मल्टीपल is three, ए की वैल्यू is three. Then आप वाई एन निकाल लीजिए, y n is equal to half भारी रखेंगे इसको हम ब्रैकेट लगा लेंगे, then log of one minus two x apply कीजिए this formula nth minus one raise to power n minus one n minus one factorial a raise to power n means minus two raise to power n divide by जो भी एंगल होगा one minus two x raise to power n minus of, यहाँ पे अप्लाई करते हैं minus one raise to power n minus one n minus one factorial a is three two plus three x raise to power n हो जाएगा। ठीक है, जो कॉमन आ रहा है कॉमन ले, ले सकते हैं, minus one raise to power n minus one n minus one factorial divide by two and यहाँ से आ जाएगा माइनस टू। इसको भी आप सॉल्व कर सकते हैं, माइनस टू को मैं लिख सकती हूँ यहाँ पे minus one raise to power n into two raise to power n. Minus two को मैंने ब्रेक कर लिया एंड माइनस वन की पावर आप ऐड कर लीजिए, n minus one plus n, this is ये हो जाएगा माइनस, या इसको यहीं पे रख लेते हैं minus one raise to power n, बाद में देखेंगे कॉमन नहीं निकलेगा otherwise. Hmm minus one raise to power n into two raise to power n divide by one minus two x raise to power n, minus of ये बाहर आ गया हमारा common out, three raise to power n divide by two plus three x raise to power n. यहाँ भी आप ऐसे भी आंसर निकाल के छोड़ सकते हैं। Fourth question is as it is आपको ये करना है, y दे रखा है आपके पास, log of this, log of half power आगे ले आते हैं, इसको आप लिखोगे log of two x plus one minus log of x minus two. Y n निकाल दीजिए यहाँ से direct, one by two minus one raise to power n minus one n minus one factorial, a की वैल्यू यहाँ पे x का मल्टीपल is to and यहाँ पे x का multiple one, two raise to power n upon two x plus one raise to power n minus of minus one raise to power n minus one n minus one factorial one raise to power n divide by x minus two raise to power n. जो कॉमन आ रहा है उसको ले लीजिए बाहर, one minus one minus one की power n minus one n minus one factorial divide by two, then remaining factor is plus one raise to power n minus of one upon x minus two raise to power n. This is your answer. आज के लेक्चर में हम इतना ही करते हैं, टू क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए हमारे। नेक्स्ट लेक्चर में जो हम नेक्स्ट जो आगे क्वेश्चंस हैं वो ट्राई करेंगे। एंड अगर आपको किसी भी वीडियो में प्रॉब्लम आती है, किसी भी अलजेब्रा या कैलकुलस के किसी भी क्वेश्चन में, तो मैं हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram link डालती हूँ, तो आप वहाँ पे जाके Telegram लिंक चेक करके ज्वाइन कीजिएगा और वहाँ पे अपने प्रॉब्लम्स पोस्ट कर सकते हैं। ठीक है, वहाँ से आपको सोल्यूशन भी मिल जाएगा। एंड ऐसे आप अगर आप एक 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 बच्चा कभी किसी की प्रॉब्लम कमेंट में डाल रहा है, कभी किसी की, तो ऐसे सॉल्व नहीं हो पाएंगी। या तो आप टेलीग्राम पे ज्वाइन कीजिए या फिर लास्ट में जो वीडियो बनेगी प्रॉब्लम्स की, या फिर मैं वहाँ करवा सकती हूँ। ठीक है, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक कीजिएगा। एंड नेक्स्ट लेक्चर में हम कैलकुलस के आगे क्वेश्चन ट्राई करेंगे, तब तक आप इनको ट्राई कीजिए। And thank you for watching my video.